हेलो दोस्तो तो स्वागत है आपका हमारे ओनलाइन स्टेडी चैनल पॉंआर स्टेडी पॉइंट पर तो दोस्तो हमने इतियास जीके के टॉप 25 अती मैजम मुशनों की सीरी सुरू की थी जिसके हमने 10 पार्ट पढ़ लिए थे आज हम 11 पार्ट पढ़ेंगे तो वीडियो को आप जरा भी स्किप ना करें क्योंकि वीडियो आपके लिए बहुत ही हेलपल होने वाला है तो चलो वीडियो को सुरू करते हैं तो आपका पहला स्वाल है कि जो चितरकला के सत्रू है मैं उनका सत्रू हूँ या किस मुगल सासक ने कहा था तो आपको याद रिखना है या कहा था जहांगे रिने ठीक है तो दोस्तो आपको 25 परसंदी जाएंगे जिसमें से आपने कितने परसंद आईगी है वो हमें जल् कि संदी किस कि सासन काल की मैत पुन उपलब्दी थी तो आपको याद रखना है यह मैत पुन उपलब्दी किस की थी जहांगेर की तो आपका अगला स्वाल है कि निमलिकित में से किस सासक का काल संग मन मर का काल कहलाता है तो आपका उतर होगा साजा ठीक है साजा काल को संग यो की थी सेर्साने ठीक है कौन सी प्रतारम की थी तो प्रतायों कबूलित की प्रतारम की थी किसने सेर्साने अगला स्वाल है कि राजपताना के निम्र राज्यों में से किस एक ने अकबर की संप्रकुता स्विकार नहीं की थी तो आपको याद रखना है, जो की थी, मेवाड ने नहीं की थी, ठीक है, मेवाड ने अकबर की संप्रकुता को स्विकार नहीं किया था, अगला देखते हैं, तो आपका अगला स्वाल है, कि एतामाद उद्दोला का मकबरा, आगराम में किसने बनवाया था, तो आपका उतर ह तो आपका अगला सौाल है कि बारत में ग्रांट ट्रेक रोड किस ने बनवाई थी? तो आपको याद रखना है बनवाई थी? सेर्सा सुरी ने कॉंसी रोड ग्रांट ट्रेक रोड अगला देखते हैं तो आपका अगला सौाल है गुजरात विजे की यादगार में अकबर ने किसका निर्मान कर आए था? तो आपका अगला सौाल है बनवाई थी? किसके बीच हुई थी? तो आपका अगला सौाल है कि दीन ए इलाई नामक नया दर्म किसके द्वारा सुरू किया गया था? तो आपका अगला सौाल है कि मुगल परसासन विज़ता में अगला सौाल है अगला सौाल है कि मुगल काल की राजधानी राजबासा कौन सी थी? तो आपका अगला सौाल है कि किस यूद से बारत में मुगल परसास की नियू पड़ी? तो आपको याद रखना है वह यूद था पानी पत का परतमियूद से मुगल राजधी की नियू बड़ी? तो आपका अगला सौाल है कि निमलिकित में से किस ने अकबर की जीवन कता लिखी थी? तो आपका उतर होगा अबूल फजल ने अकबर की जीवन कता लिखी थी अगला देखते हैं अगला स्वाल है कि उमाई नामा किस ने लिखाता? तो आपका उतर होगा गुल बदन बेगम ने वमयू नमा लिखा था अगला देखते हैं तो आपका अगला सोाल है कि अक्बर के सासंकाल में महाबारत का फार्शी बासा में अनुवाद किया गया था वो किस नाम से जाना जाता था तो यह जाना जाता था रजम नामा के नाम से ठीक है क्या जाना जाता है महाबार जो फार्शी बासा में जाना जाता है क्या रजम नामा के नाम से जाना जाता है अगला देखते हैं तो आपका अगला स्वाल है कि अगला स्वाल है कि अकबर के सासनकाल में पूरा जिस सिदारों के लिए कौन उतर दाई था तो आपको याद रखना है यह था टोडरमल अगला देखते हैं तो आपका अगला सौल है कि अख्बर द्वारा बनवाए गए उपासना भावन का नाम क्या था तो आपका अगला सौल है कि किस ने मूगल सामरे जीक की राजदानी को आगरہ से दिली इस्तारां तरत की थी तो आपका उतर होगा साजा ठीक है साजा साजा ने सामरे जी की राज़ाने को आगरा से दिली स्थान अंतर की थी अगला देखते हैं तो आपका अगला स्वाल है अकबर के युवावस्ता में किसका उसका सरक सकता अक्बर के युवास्था में उसका सरक सकता तो कौन था? को था? वैरम खा ठीक वैरम खा था जो अक्बर के युवास्था में उसका सरक सकता तो आपका अग्लस वाल है कि नेमलिकित में से किस इस्थान पर नादिशा ने चड़ाई नहीं की थी तो आपका उतर होगा कन्योज ठीक है कन्योज पर नादिशा नहीं चड़ाई नहीं की थी तो दोस्तों आपको 25 परशन दी गए थी जिसमें इस आपने कितने परशन सही की है वो हमें जल्दी जल्दी कमेंट करें जरूर बताए और अगर आपको वीडियो अचा लगा है आपके लिए थोड़ा सा भी यल्पू सा भी दुआओ दो वीडियो लाइक और जनको सब्सक्राइब कर लिजिए दन्यवाद